रविवार को बॉलिवोड से बेहत दुख भरी खबर सामने आई अभिनेता सुशान सिंग राजपूत ने आत्महत्या कर ली है रिपोर्ट्स के अनुसा सुशान ने रविवार सुभा मुंबई में बांदरा स्थित अपनी निवास पर फासी लगा कर आत्महत्या की है इस घटना की जानकारी उनके नौकर ने पुलिस वालों को दी टीवी से फिल्मों का सफर उन्होंने तैक किया वक्त के साथ साथ बड़े मुकाम उन्होंने हांसिल किये पिछले कुछ सालों से वो कुछ परेशानियों से भी जूच रहे थे उन्होंने मौजूद पीडी के टालेंटिड अभी नेताओं में अपना नाम बहुत वक्त पहले ही दर्श करवा दिया था लेकिन सुशान के इस दुखद कदम के पीछे क्या आखिर वच्छा थी ये हर कोई जानना चाहता है बताया जा रहा है कि वो पिछले 6 महीने से डिप्रेशन में थे हलाकि रिपोर्ट्स के मताबिक अभी तक सुसाइड नोट नहीं मिल पाया है इनके निधन की खबर सुनकर पूरी बॉल्यूर इंडस्टी टीवी इंडस्टी और उनके फैंस दंग रह जुके हैं इनके सुसाइड की वज़ह कोई सामने नहीं आई सिर्फ डिप्रेशन ही उसे कहा जा रहा है बताया जा रहा है कि सुशांत 6 महीने से लगभग डिप्रेशन में इसलिए थे क्योंकि उनका काम सहीं नहीं चल रहा था वो काफी वक्से परिशान थे कि उनकी फिल्म में जादा सफल साबित नहीं हो पा रही है जबकि वो इस बीच अपने फिल्म की शूटिंग भी कर रहे थे फॉल्ट एन आस्टार्स और इसी बीच उनके लव रिलेशनशिप में भी काफी पुरा असर पढ़ने लगा था वो अंकिता लोखंडी, रिया चकरबर्ती और कृती सारन के साथ रिलेशनशिप में रह चुगे हैं ऐसे में करोना के इस वक्त में उन्हें काफी मुश्किल समय भी देखना पड़ रहा था वो अपने घर पे अकेले थे और उनका ये अकेलापन उन्हें इतना खा चुका था कि डिप्रेशन का शिकार रहने वाले सुशान सिंग राजपूत ने आत्माहत्या कर ली